चार मुस्लिम दबंगों को मारा और जो दूसरे दबंग है उनको आपने राज्य मंत्री बनाया गृह मंत्रालय में, केंद्र में, उसको लाइसेंस दे दिया, लाइसेंस टू किल, जो उनके बेटे ने किया। तो क्राइम के मामले में तो इनको बोलना नहीं चाहिए। इनका एक एसपी फरार है। जिस दिन गृह, जिस दिन वो गृह मंत्री, हाँ, जिस दिन गृह मंत्री कहते हैं कि यहाँ पे सोलह साल की लड़की स्कूटी पे या बीस साल की लड़की उन्नीस साल की लड़की स्कूटी पे जा सकती है गहनों के साथ।
दो एसपी।
अरे गहनों के साथ छोड़ो, स्कूल बैग के साथ गई हुई बच्ची घर नहीं वापस आती,
बिल्कुल।
उसकी भी इज्जत लूटी गई। और वो पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट करने गए तो पुलिस वाले बोले कल ढूंढेंगे। गांव वालों ने ढूंढ लिया घर के।
बिल्कुल, वो भी बनारस में एक भू माफिया के स्कूल में।
ये मैं अभी चार, चार लोगों की हत्या होती है, चार परि-, परिवार के चार ही लोग मारे जाते हैं, पति पत्नी बट-, बेटा बेटी, जबकि वो पुलिस स्टेशन से पंद्रह दिन से पहले से वो आ-, आपका मांग रहे थे।
हम्म।
उनके बारे में जोगी जी क्या कहेंगे कि मैंने दंगे नहीं करवाए क्योंकि हम सत्ता में हैं, हम कैसे करेंगे दंगे। मुझे विनीता याद है कि शिवसैनिक कुछ मिले, मुंबई में जब जाता हूं तो काफी लोगों से मिलना होता है, तो कुछ शिवसैनिक मिले मुझे और उन्होंने मुझे सवाल पूछा कि ये सरकार कब जाएगी। तो मैंने बोला अरे तुम्हारी सरकार है महाराष्ट्र में, तुम क्यों जा-, क्यों भेजना चाहते हो, तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा तुम्हारे मुख्यमंत्री है। तो उनने बोला कि ये ऐसा मुख्यमंत्री, मतलब ऐसी सरकार और ऐसी सत्ता किस काम की जिसमें हम नपुंसक बन जाए। बोले सड़े सड़े से पर्दे पे नाचने वाले लोग भी हमको गाली देके जाते हैं और हमको चुप बैठना पड़ता है। हम विपक्ष में होते तो हम दिखाते शिवसेना क्या है। आई बात समझ में? दंगे इसलिए नहीं होते क्योंकि जैसा शिवसैनिक एक्टिव होता है उसको ऊपर से मैसेज जाता है सरकार अपनी है, बदनामी होगी, चुप रहो। और सरकार खोने का डर है, वहां सरकार आने का लालच है, इसलिए आप दंगे करवाते हो। और योगी क्या, मध्य प्रदेश जहां जहां बीजेपी है वहां कहां दंगे हुए? कौन से बीजेपी की शासित प्रदेशों में दंगे हो रहे? सारे दंगे चुप है। एक दंगा कर, एक दंगा हुआ गुजरात में गोधरा का, उसके बाद सब गुजरात चुप है। गुजरात में भला ही दलित जो दूल्हा है वो घोड़ी पे नहीं बैठ सकता, उसको पीटा जाता है, लेकिन दंगा मुक्त गुजरात है।
जी।
तो लोग भी समझते हैं कि ये मुक्त किसके लिए?
हम्म।
मुक्त इसलिए कि आप ही सत्ता में हो। मैंने कहा ना, चोर के हाथ में चाबी is the tagline.
हम्म।
रही बात, क्या आप दंगा मुक्त उत्तर प्रदेश के साथ साथ ही आपने क्राइम मुक्त उत्तर प्रदेश कह दिया?
गरीबी मुक्त उत्तर प्रदेश कह दिया, कुपोषण मुक्त मध्य प्रदेश कह दिया, उत्तर प्रदेश कह दिया। मतलब गरीबी युक्त, कुपोषण युक्त, बेरोजगारी युक्त, लचर हेल्थ सर्विसेज युक्त, खराब रोड युक्त, किसान की प्रति प्रताड़ना युक्त, पिछड़ों के ऊपर अत्याचार युक्त उत्तर प्रदेश, लेकिन दंगा मुक्त है।
हम्म।
तो ये पलड़े में कहा थे, तुल, तुलने में कहा तुलेगा ये? आपको दंगा न होने देने के मायने बाकी लाइसेंस नहीं दिए हैं। माफिया राज खत्म हो गया। अरे भाई, संगठित माफिया है आपका उत्तर प्रदेश पुलिस, गिरोह चल रहा है वो। मतलब इतना बड़ा पुलिस डिपार्टमेंट है कि उनके जब पुलिस अधिकारियों पे या पुलिस कर्मियों पे जब एफआईआर दर्ज होती है तो उन पिता का नाम मालूम नहीं होता है उनको। फला फला अज्ञात, पिता अज्ञात।
हम्म।
गोरखपुर में वो गुप्ता के मर्डर केस में लगा है ना ये एफआईआर,
बिल्कुल बिल्कुल।
इतनी महामहिम पुलिस है।
हाँ वही तो
तो ये ये कहने की बात, इनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है विनीता।
पार्लियामेंट। हम्म।
जब आपके पास कहने के लिए कुछ नहीं है तो ये अब आप लगातार डर दिखाते हो, हमारे राज में दंगा नहीं हुआ, हम मतलब ब्रैकेट में ये है, हम सत्ता से बाहर हो जाएंगे तो दंगे दंगे हो जाएंगे,
हम्म। हम्म।
क्योंकि आप फ्री हो जाओगे तो दंगे करवाओगे, फायदा आपको होता है।
बिल्कुल।
मुसलमान तो वैसे ही samajwadi पार्टी के साथ है बीजेपी के अनुसार। दंगा होता है तो जो कुछ हिंदू है वो भी गायब हो जाता है samajwadi पार्टी से, तो नुकसान किसका हो गया? samajwadi पार्टी का हो गया ना। एक कॉमन कैलकुलेशन है ये, प्रधानमंत्री का कहना, वो विदेश में बताया हुआ कैलकुलेशन नहीं है, two square by two square ये भी कैसा हो गया, वेरी सिंपल कैलकुलेशन, छोटे बच्चे को भी समझ में आएगा। और आप दंगे की पृष्ठभूमि तैयार करते हो, आप डराते हो।
लेकिन समझ, लेकिन भाव,
आपने मथुरा का शगुफा छोड़ा, इस पे वक्तव्य होंगे दोनों तरफ से, वो बोलेंगे मथुरा में हम जलाभिषेक करेंगे, वो कहते हैं कि जलाभिषेक करने वाले लोगों से हमारा कोई लेन देन नहीं है, लेकिन जो वक्तव्य करता है उसको उठा के नहीं ले जाती पुलिस, और ये छोटे से वक्तव्य पे पुलिस उठा के ले जाती है।
हम्म। हम्म हम्म।
एक आईपीएस ऑफिसर को अभी तक जेल में है वो, क्योंकि उसने कहा मैं गोरखपुर से चुनाव लड़ूंगा। जो, जो विवादित स्थान पर किसी भी दूसरे के पूजा घर पर अपनी जाके पूजा करेगा वो गैर कानूनी है। क्या संविधान इसकी परमिशन देता है? कोई ऐसी घोषणा भी करता है तो वो जेल के बाहर क्यों है?
कई मुसलमान यदि कोई कहे कि मैं राम मंदिर में जाके नमाज पढ़ूंगा तो जब तक मंदिर परमिशन नहीं देगा नहीं करेगा। ये बात तो जिसको धर्म धर्म समभाव रखना है तो कई जगह पे हमने देखा है कि लोगों ने जब लॉकडाउन हुआ था मस्जिद थे तो लोगों ने गुरुद्वारे में नमाज पढ़ी है। नमाज पढ़ने के लिए जगह चाहिए होती तो गुरुद्वारे ने दे दी। ऐसे भी उदाहरण है। मैंने इसी चैनल पे उदाहरण दिया था कि दिवाली की नमाज पढ़ी जाती है महाराष्ट्र के एक गांव में। अब दिवाली की नमाज बताओ क्या होती है?
हाँ, आपने बताया।
लक्ष्मी पूजन की नमाज, उस गांव का, गांव की तासीर है ऐसी, वहां भी दंगे नहीं हुए आज तक।
जी।
प्रश्न यह है कि आप दंगों को बार बार क्यों रेखांकित कर रहे हैं? आप डरा रहे हैं। किसको डरा रहे हैं?
हम्म।
आप हिंदुओं को डरा रहे हैं। किससे डरा रहे हैं? मुसलमान से डरा रहे हैं। इसलिए शाहरुख खान का लड़का अरेस्ट होता है तो भी उत्तर प्रदेश में डिस्कशन होता है कि अच्छे टाइट कर दिया उसको, सब हिंदू एक हो जाएगा। समझ में नहीं आया मुझे कैसा।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.